Hi friends, welcome to my channel Yummy Food by Midula आज हम दिखाएंगे प्राण की एक recipe मसाला प्राण ये एक simple recipe है हमने याँ पे medium size प्राण का इस्तिमल किया है आज चाहे तो small size प्राण का भी इस्तिमल कर सकते हैं इसको rice roti के साथ खाने में अच्छे लगते है इस रेसिपी को बनाने के लिए जो जो इंग्रेडिन्स चाहिए बो है सरसो तेल मिडियम साइज प्राण को काटके अच्छे से धोके लिया है नमक हल्डी पाउडर इलाईची होल राई रेट चिली और तेज पत्त कलंजी अनियन पेस्ट लहसुन पेस्ट दही धनिया पाउडर लालमिच पाउडर जीरा पाउडर धनिया पत्त गरम मसाला पाउडर और निम्बू की एक स्लाइस चलिए शुरू करते हैं कढ़ाई में ओएल ले लीजिए ओएल जब अच्छे से गरम हो जाए फिर उसमें प्राण को डाल दीजिए आप प्राण की उपर से थोड़ा सा नमक और हल्दी पाउडर एट कीजिए आप प्राण को ओएल में थोड़ी देर फ्राई कीजिए आप हमीशा याद रखे प्राण को ज़ाधा फ्राई नहीं करना चाहिए नहीं तो प्राण रबर की तड़ा हो जाएगा आप प्राण को ओएल से निकल दीजिए आप उसी ओएल में खरे मसाले को डाल दीजिए आप मसाले को थोड़ी देर फ्राई कीजिए इस रेसीपी की हर इंग्रिडियन्स की क्वांटिटी जानने के लिए आप रस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर सकते हैं आप उसी ओयल में अनियन पेस्ट डाल दीजिए फिर उसके बाद अधरब पेस्ट फिर लाईसुन पेस्ट डाल दीजिए अब सारे मसाले को अच्छे से mix किजिए थोड़ी दिर mix करने के बाद इसमें grated tomato डाल दीजिए फिर इसमें healthy powder, zira powder, धनिया powder डाल दीजिए अब सारे मसाले को अच्छे से fry किजिए थोड़ी दिर फ्राई करने के बाद इसमें आप आपके हिसब से नमक एट कीजिए फिर इसमें लाल मिर्च पाउडर एट कीजिए फिर इसके बाद दही एट कीजिए अब सारे मसाले को अच्छे से फ्राई कीजिए अब हमेशा याद रखे लो फ्लेम में मसाले को अब जितनी दिर फ्राई कर सकते हैं मसाले की टेस्ट उतनी अच्छे आती है अब मसाले से जब ओयल उपर आने लगे फिर इसमें फ्राई किए गए प्राउण को एट कीजिए आप प्राण को मसाले के साथ अच्छे से मिक्स कीजिए थोड़ी देर मिक्स करने के बाद जब ओयल प्राण और मसाले से उपर आने लगे फिर इसमें आप अपके हिसाब से पानी आट कीजिए थोड़ी देर बाद जब पानी में उबल आने लगे फिर उपर से धनिया बत्ता एट किजिए अब इसमें आलू भी एट कर सकते हैं फिर उपर से गरम मसाला पाउडर एट किजिए फिर निम्मो की रस्ची रखके थोड़ी दे ढखके सार्प किजिए प्राण मसाला फ्रेंड्स मेरी बनाई गई वीडियो अगर अपको अच्छे लगे तो लाइक, शेर, कमेंट करना और सब्सक्रेब करना आगे से और भी अच्छे अच्छे वीडियो देखने के लिए